दोस्तों, आज आपको लास्ट तक वीडियो को ज़रूर देखना होगा, क्योंकि किसान भाइयों, आप लोग लास्ट तक वीडियो देखते नहीं हो और मुझे कमेंट करके पागल कर देते हो कि मैंने ज़मीन के मालिक का मोबाइल नंबर नहीं दिया और आपको लोकेशन नहीं बताया। तो आप लोग वीडियो को लास्ट तक ज़रूर आज देखेंगे, क्योंकि आज आपको सारी जानकारी इसमें मैं पहले ही दे देने वाला हूँ। तो इसीलिए कहता हूँ कि आप लोग वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखा करें और यहाँ पर किस जगह ज़मीन बिकाऊ है और किस ज़िले में, किस राज्य में और किस तहसील में। तो किसान भाई, यहाँ पर आपको सारी जानकारी मिल जाने वाली है। और किसान भाई, अगर आप लोग हमारे इस यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। तो किसान भाइयों, वीडियो को चलिए शुरू करते हैं, ज़्यादा देर ना गंवाते हुए, क्योंकि आप लोगों का बहुत सा कमेंट आता है कि आप वीडियो को बहुत लंबी कर देते हो। किसान भाइयों, मैं लंबी करना नहीं चाहता वीडियो को, पर लंबी बहुत हो जाती है, क्योंकि आपको यहाँ पर सब चीज़ मुझे समझाना पड़ता है। अगर आपको सीधा मैं ज़मीन का रेट बता दूँ और ज़मीन कहाँ पे है बता दूँ तो आप लोग संपर्क कैसे कर पाओगे? तो इसलिए ज़मीन का रेट भी बताता हूँ और ज़मीन के मालिक का नंबर भी बताता हूँ और ज़मीन कितनी है यह भी बताता हूँ मैं। तो किसान भाइयों, वीडियो को लास्ट तक आप लोग ज़रूर देखना, तभी आपको पूरी वीडियो समझ में आएगी, नहीं तो बार बार हमेशा ऐसे कमेंट करते रहना तो आपको कमेंट में ही आपको जवाब नहीं मिल पाएगा। और आप लोग यह भी बोलते हो कि कमेंट का मेरे रिप्लाई क्यों नहीं करते हो, तो क्यों करूँ यार कमेंट का रिप्लाई, जब ज़मीन के मालिक का मैं मोबाइल नंबर दे दिया हूँ, आप वीडियो को देखते ही नहीं हो, तो मेरे कमेंट करने से क्या आप लोग वीडियो को देख लोगे? मैं तो इसीलिए मैं शुरू में भी कह रहा हूँ कि ज़मीन का वीडियो आप लोग पूरा देखा करो, तभी आपको ज़मीन के मालिक का मोबाइल नंबर भी मिल पा मिल पाएगा। उसी में आप लोग स्क्रॉल करके हटा हटा के वीडियो देखते हो, थोड़ा भगा भगा के, तो उसमें मैं कहाँ पर ज़मीन के मालिक का मोबाइल नंबर बोल दिया हूँ, जब हमको खुद ही नहीं पता रहता है कि हम कहाँ पर बोले हैं, तो आपको कैसे पता रहेगा? क्योंकि हम वीडियो एडिट करते हैं, उसके बाद ज़मीन के मालिक का मोबाइल नंबर उसी में बोल देते हैं, पर कितने मिनट में बोले हैं यह मुझे नहीं पता रहता है। तो आप लोग ज़मीन का वीडियो पूरा लास्ट तक देखना, तभी आप लोगों को यहाँ पर पता चलेगा कि आप लोग को ज़मीन के मालिक का मोबाइल नंबर मिला है या नहीं मिला है। जैसे कि आप वीडियो देख रहे हो, इसी में आपको पता चल जाएगा ज़मीन के मालिक का मोबाइल नंबर। तो चलिए किसान भाई, वीडियो को शुरू करते हैं। तो नमस्कार किसान भाइयों, मैं हूं चंद्र प्रकाश और आप लोग देख रहे हो आपका ही अपना यूट्यूब चैनल, जहां पर किसान भाइयों सस्ती ज़मीनों की जानकारी हमेशा दी जाती है। तो किसान भाइयों, या जो आप लोग ज़मीन देख रहे हो, यह मध्य प्रदेश में ज़मीन बिकाऊ है। जी हाँ किसान भाइयों, मध्य प्रदेश के इंदौर ज़िले की यह ज़मीन है। अगर आप लोग मध्य प्रदेश से बिलोंग करते हैं या फिर मध्य प्रदेश की ज़मीन लेना चाहते हैं तो आप लोग इस ज़मीन को खरीद सकते हो, वह भी बहुत ही कम कीमत में। किसान भाइयों, यहाँ पर मध्य प्रदेश में बहुत ही सस्ती सस्ती ज़मीन बिकाऊ है।
और किसान भाइयों, कुछ ज़मीनें तो ऐसी हैं कि आप उसको फ्री में लेकर आप उसको बराबर करवा कर भी अच्छी कमाई कर सकते हो या फिर कुछ कंपनी भी खोल सकते हो। तो किसान भाइयों, यह जो ज़मीन है आपको डॉक्टर अंबेडकर नगर में मिलने वाली है। जी हाँ किसान भाइयों, इंदौर ज़िले के डॉक्टर अंबेडकर नगर तहसील में यह ज़मीन मिलने वाली है और बहुत ही कम कीमत वाली ज़मीन है। तो किसान भाइयों, पहले हम बात कर लेते हैं यहाँ पर कितनी ज़मीन है। <clears throat> तो किसान भाइयों, यहाँ पर जो है लगभग लगभग आपको 200 एकड़ ज़मीन मिलने वाली है। जी हाँ किसान भाइयों 200 एकड़ ज़मीन मिलने वाली है। और एक एकड़ में किसान भाइयों, यहाँ पर बता दूँ कि सबसे बड़ी अच्छी बात तो ये है कि एक एकड़ में यहाँ पर तीन बीघा होता है। जी हाँ किसान भाइयों, यहाँ पर एक एकड़ में तीन बीघा होता है और यहाँ पर एक बीघे में जो है किसान भाइयों अठारह विश्व होता है। यह भी बड़ी खुशी की बात है। और किसान भाइयों, उससे खुशी की बात यह है कि यहाँ पर एक विश्व में जो है 1260 स्क्वायर फीट होता है। बहुत से जगह 1250 स्क्वायर फीट होता है, बहुत से जगह 1350 स्क्वायर फीट होता है, लेकिन यहाँ पर 1250 1260 स्क्वायर फीट इस ज़मीन में है। और किसान भाइयों, अब हम बात कर लेते हैं कि यहाँ पर होने वाली फसल के बारे में। तो किसान भाइयों, यहाँ पर मक्काई बहुत होती है। जी हाँ किसान भाइयों, मक्का और चना यहाँ की मुख्य फसलें हैं। और किसान भाइयों, यहाँ पर अभी उर्द वगैरह बोई गई है, उर्द मूंग। तो यहाँ पर गेहूँ भी हो सकता है, धान बहुत कम होता है। जी हाँ किसान भाइयों, गेहूँ थोड़ा बहुत हो जाता है और धान तो होता ही नहीं है। लगभग लगभग आपको दस पाँच परसेंट यहाँ पर धान लगाने को मिलेगा, जो कि मिट्टी अगर जहाँ रहेगी अच्छी तो। तो किसान भाइयों, यहाँ पर हम बात कर लेते हैं कि यहाँ पर ज़मीन किसकी है। तो किसान भाइयों, शैलेंद्र कुमार रावत की यह ज़मीन है। जी हाँ किसान भाइयों, शैलेंद्र कुमार रावत की ज़मीन यह है और यह इनकी खुद की पुश्तैनी ज़मीन है। तो किसान भाइयों, यहाँ पर ज़मीन का रेट मैं बता देता हूँ कि ज़मीन का रेट क्या है। तो किसान भाइयों, ज़मीन का रेट बहुत ही कम कीमत वाली ज़मीन का रेट है ये। तो यहाँ पर ज़मीन का रेट मैं बता देता हूँ पहले, क्योंकि आप लोग का भी यह कमेंट आता है कि ज़मीन का रेट जल्दी आप लोग बताते नहीं हो। तो यहाँ ज़मीन का जो रेट है, यहाँ पर दो हज़ार रुपये प्रति एकड़ के हिसाब से यह ज़मीन का रेट है। अगर इस ज़मीन को आप लोग ख़रीदना चाहते हो तो आप लोग ज़मीन खरीद सकते हो, लेकिन दो हज़ार रुपये पर एकड़ के हिसाब से बेचने का कुछ कारण है। तो किसान भाइयों, जो यह जो खंबा गड़ा हुआ है, इस खंबे की वजह से ज़मीन के मालिक इस ज़मीन को बेच रहे हैं, क्योंकि एक बार टूट गया था खंबा खंबा का तार टूट गया था तो किसान भाइयों इनकी पूरी फसल जल गई थी, तो इसलिए ज़मीन को बेच रहे हैं। अगर आप इसको लेने में इंटरेस्ट रखते हैं तभी ज़मीन को ख़रीदना, नहीं तो बाद में यह कहना, यह मत कहना कि सर आपके बताए हुए ज़मीन को मैंने ख़रीदा और मुझे धोखा मिल गया। क्योंकि किसान भाइयों, पैसे का अगर कोई मामला है तो आप ही समझ सकते हो, इसमें कोई हमें नहीं, इसके चक्कर में मुझे नहीं पड़ना है।
तो किसान भाइयों, मेरा काम है सिर्फ आपको सलाह देना, आपको ज़मीन दिखाना, और आपका काम क्या है कि आप उस लोकेशन पर जाकर चेक करें कि कैसी ज़मीन है और किस रेट में यहाँ पर इस रेट में क्यों मिल रही है। और किसान भाइयों, ज़मीन के विवाद के बारे में मैंने तो पूछा ज़मीन के मालिक से, उनका कहना है कि मेरी खुद की पुश्तैनी ज़मीन है, यहाँ पर किसी का कोई विवाद नहीं है। तो किसान भाइयों, यहाँ पर अगर बिजनेस के बारे में बात करें तो यहाँ पर मुर्गी फार्म भी खोल सकते हो, क्योंकि यहाँ पर मुर्गी फार्म बहुत हैं। अगर आप खोलना चाहते हो तो उनके साथ मिलकर उनसे ट्रेनिंग लेकर आप इस ज़मीन में मुर्गी फार्म भी खोल सकते हो। तो चलिए किसान भाइयों, आपको ज़मीन के मालिक का मोबाइल नंबर मैं दे देता हूँ, नहीं तो आप बोलोगे कि ज़मीन के मालिक का मोबाइल नंबर फिर से ज़मीन के मालिक ने और यूट्यूब के चैनल वाले ने दिया नहीं। तो आपको ज़मीन के मालिक का मोबाइल नंबर दे रहा हूँ, आप लोग लिख लीजिए। Six three seven five five three five five zero nine. तो किसान भाइयों, एक बार फिर से मैं मिला के नंबर बता दे रहा हूँ, तिरसठ पचहत्तर तिरपन पचपन जीरो नौ। तो किसान भाइयों, सबसे पहले एक खुशखबरी मैं आपको लोगों को बता दे रहा हूं कि हमारे यूट्यूब चैनल की जितनी सी ज़मीन थी, लगभग लगभग सभी ज़मीन बिक चुकी हैं। दो ज़मीन ऐसी हैं जो अभी तक नहीं बिकी हुई हैं, क्योंकि वो थोड़ा महंगी है ज़मीनें। तो आप लोग अगर उस ज़मीन को अगर पाना चाहते हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बता देना, मैं उस ज़मीन का आपको वीडियो का लिंक दे दूंगा। आप उस ज़मीन का वीडियो देखकर आप उस ज़मीन को ख़रीदना चाहते हो तो ख़रीद सकते हो। और किसान भाइयों, हमारे यूट्यूब चैनल पर ज़्यादा से ज़्यादा एक दो घंटे के अंदर हमारी यूट्यूब चैनल पर ज़मीन बिक जाती है। अगर जैसे ही ज़मीन बिक जाती है तो किसान भाइयों, ज़मीन के मालिक अपना मोबाइल नंबर स्विच ऑफ कर लेते हैं। फिर यह कमेंट मत करना कि सर ज़मीन के मालिक का मोबाइल नंबर स्विच ऑफ है। इसीलिए मैं कहता हूं कि आप लोग ज़मीन का वीडियो अगर देख पाते हो तो जैसे ही पाते हो उसे चैनल को सब्सक्राइब कर लिया करो, साथ ही बेल आइकन की घंटी को भी दबा दिया करो। तो चलिए किसान भाइयों, आप लोगों से फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में। तब तक के लिए किसान भाइयों, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।